Hello everyone welcome back in our maths class आज की मैथ्स की क्लास में हम करने जा रहे हैं हमारा टॉपिक एडिशन आप सभी को याद होगा कि हमने प्रीवियस क्लास में भी हमारा एडिशन का टॉपिक किया था। तब हमने स्टार्टिंग की थी एडिशन की। एडिशन मतलब मैंने आप लोगों को बताया था एडिशन का मतलब होता है दो अलग अलग नंबर्स को या डिजिट्स को ऐड करना, आपस में जोड़कर एक सम निकालना, यानी कि टोटल निकालना। और हमने जाना था कि हम एडिशन कि, कि, किसी भी नंबर के को एडिशन कैसे कर सकते हैं, ठीक है? किसी भी नंबर को हम ऐड कैसे कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं? सबसे पहले हमें क्या करना होगा, हमें दी हुई डिजिट्स को हमें प्लेस वैल्यू के अकॉर्डिंग कॉलम्स में अरेंज करना होगा और उसके बाद उन्हें ऐड करना होगा, ठीक है? लेकिन आज की क्लास में हम जानेंगे ऐड विद carry. एडिशन का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट वो क्या होता है, ऐड विद carry, ठीक है? अब ऐड विद carry का मतलब क्या होता है? ऐड विद carry का मतलब होता है कि हमारे पास ज्यादा है तो हम क्या करते हैं, हम अपने साथ वाले को दे देते हैं। जैसे कि समटाइम्स ऐसा होता है ना कि हम कोई सामान लेकर जा रहे हैं, अगर हमें सामान भारी लगने लगता है तो हमारे साथ कोई है, हमारा फ्रेंड है, हमारे पापा है, हमारी मम्मा है या कोई है, तो हम उनके उनको क्या कहते हैं कि मेरे पास जो सामान है वो बहुत भारी हो गया है, आप मुझसे थोड़ा सा सामान ले लीजिए। ऐसा होता है ना कई बार। तो ऐड विद carry भी ऐसा ही कुछ होता है कि अगर दो नंबर को जोड़ने के बाद उसके पास ज़्यादा नंबर हो जाते हैं, एक से ज़्यादा हो जाते हैं, तो वो उसका भार नहीं उठा पाता क्योंकि वो नंबर उसके लिए बहुत भारी हो जाता है। तो वो क्या करता है, वो अपने साथ वाले नंबर को उस वो नंबर क्या कर देता है, carry दे देता है, ठीक है। चलिए देखते हैं कि अब हम ऐड विद carry किसी भी नंबर को ऐड कैसे कर सकते हैं carry के साथ। जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे मैंने आपको क्या दिए, दो नंबर्स दिख रहे हैं आपको, आपको ये दो नंबर क्या करने हैं, ऐड करने हैं। और ऐड करने के लिए सबसे पहले क्या करना होगा, यस, हमें इन्हें कॉलम्स में अरेंज करना होगा। और कॉलम्स में अरेंज करने के लिए पहले हमें इनकी प्लेस वैल्यू काउंट करनी होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि इसमें कहाँ तक हमें प्लेस लिखनी होगी। तो ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, कहाँ तक है ये, टेन थाउजेंड तक। इसको भी करते हैं ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, ये भी टेन थाउजेंड तक, यानी कि हमें कॉलम्स कहाँ तक बनाने होंगे, टेन थाउजेंड तक। तो चलिए हम बनाते हैं ones, tens, hundred, thousand, ten thousand. अब आपको दिख रहा है यहाँ पे मैंने क्या किया है, यहाँ पे मैंने कॉलम्स अरेंज कर दिए हैं कहाँ तक के, टेन थाउजेंड तक के, क्योंकि मेरे नंबर टेन थाउजेंड तक हैं, इसीलिए मैंने टेन थाउजेंड तक क्या किया है, कॉलम्स को अरेंज कर दिया है। अब इसके बाद हमें क्या करना चाहिए, इसके बाद हमें इन दोनों नंबर्स को एक एक करके इन कॉलम्स में अरेंज करना है। तो यहाँ से स्टार्टिंग करेंगे हम इस वाले नंबर से। तो सबसे पहले वंस की प्लेस पे थ्री आ जाएगा। ठीक है धीरे धीरे करके हम आगे जाएँगे, फिर फोर टेंस की प्लेस पे, फिर सेवन फिर नाइन फिर टू ठीक है, अब किसकी टर्न है? अब इस वाले नंबर की टर्न है। तो वन वन बाय वन हम इस, इनकी भी डिजिट्स को यहाँ पे पुट करते जाएँगे। ठीक है, ये कर दिया हमने दोनों नंबर्स को एक साथ। प्लेस वैल्यूज के अकॉर्डिंग हमने इनको पुट कर दिया। यहाँ पे हम लगाएँगे अब एडिशन का जो हमारा साइन होता है। ठीक है, इतना तो सबको आता है है ना? क्योंकि हमने पिछली वीडियो में ये किया था। अब आता है कि हम इन्हें ऐड कैसे करेंगे, ओके? तो सबसे पहले मैंने आपको पहले भी वीडियो जो सेंड की है, उसमें मैंने आपको ये बताया है कि जब भी हम एडिशन शुरू करते हैं तो हम कहाँ से शुरू करते हैं उसे? हम उसे शुरू करते हैं वंस की प्लेस से, क्योंकि वंस की प्लेस क्या होती है? सबसे छोटी होती है, ठीक है? तो सबसे छोटी होती है वंस की प्लेस, इसलिए हम वन से स्टार्ट करेंगे, फिर टेंस पे, फिर हंड्रेड पे, फिर थाउज़ेंड पे, फिर टेन थाउज़ेंड पे जाएँगे। ओके, चलिए हम इनको ऐड करना स्टार्ट करते हैं। हमें ऐड किसे करना है? सबसे पहले वंस की प्लेस पे थ्री है और सेवन है। जब हम थ्री को और सेवन को आपस में हाथ पे काउंट करेंगे तो थ्री और सेवन मिलके कितने बन जाएँगे? थ्री और सेवन मिलके बन जाते हैं टेन। ये तो सभी को पता है। अब देखिए, मैंने आपको पहले ही बताया था कि carry वाले में होता क्या है। carry वाले में यही होता है कि दो नंबर को ऐड करके उनके पास ज्यादा नंबर आ जाते हैं, ठीक है? तो वो क्या करते हैं, वो अपना एक नंबर जो इधर वाला नंबर होता है वो अपने साथ वाले को दे देते हैं, क्योंकि ये दो नंबर इनके लिए बहुत भारी हो जाते हैं, ये इतना भार नहीं उठा पाएँगे, है ना? इसीलिए क्या करते हैं, ये अपना एक नंबर जो इस साइड वाला होता है वो अपने साथ वाले को दे देते हैं, अपने पास सिर्फ एक नंबर ही रखते हैं इस साइड वाला, ठीक है? तो चलिए हम करते हैं सेवन और थ्री अगर मिलके टेन होते हैं तो इसका मतलब है कि वो अपने पास कितने रखेंगे, सिर्फ जीरो अपने पास रखेंगे, और जो वन है वो क्या कर देंगे, इसे अपने साथ वाले को दे देंगे, ठीक है, कि अब इसका भार तुम उठाओ, हमसे नहीं उठाया जा रहा। ओके, चलिए अब हम वंस वाले को तो हमने ऐड कर दिया और carry भी दे दिया। अब आते हैं हम वंस के बाद टेंस वाले पे। टेंस पे हमारी कौन कौन से डिजिट्स लिखी हैं, फोर और थ्री। जब हमने फोर और थ्री को हैंड्स पे काउंट करके और टोटल निकाला तो फोर और थ्री कितने हो जाते हैं, फोर और थ्री हो जाते हैं सेवन। लेकिन क्या इसे हमें सेवन लिखना चाहिए? नहीं, क्योंकि सेवन के अलावा जो वंस की प्लेस से वन, ये वाला वन आया है वो भी तो ऐड होगा, ठीक है। तो फोर और थ्री हो जाएँगे सेवन, और सेवन में ये हम वन वाले को ऐड करेंगे तो ये कितना बन जाएगा, ये बन जाएगा एट। एट ऐसा होगा क्या? आपको दिख रहा है ना कि एट तो यहाँ पे अकेला ही है, इसके साथ तो कोई भी नहीं है, नहीं है ना, तो इसीलिए ये यहाँ पे अकेला आ जाएगा, क्योंकि इसके साथ कोई भी नहीं है इसलिए carry कुछ भी नहीं जाएगा, ठीक है। बस ये याद रखिए कि अगर दो नंबर एक साथ है, ठीक है, तभी कोई नम, तभी इधर वाला नंबर carry जाता है। अगर नंबर दो दो नंबर एक साथ नहीं है, सिर्फ़ अकेला कोई एक ही है तो वो वो ऊपर नहीं जाएगा, ओके? ये अकेला था ये डिजिट, इसीलिए हमने क्या किया, इसे यहीं पे लिख दिया। इसके साथ कोई भी नहीं था, इसलिए हमने ऊपर नहीं दिया इसे carry, ओके? अब देखते हैं सेवन और थ्री कितने होते हैं मिलके, सेवन और थ्री हो जाते हैं टेन। इसका मतलब क्या होगा, आप लोग बिल्कुल सही सोच रहे हैं, इसका मतलब है कि ये भी अपने पास सिर्फ़ ज़ीरो रखेगा और अपने साथ वाले को वन carry दे देगा, ठीक है। ऐसे ही नाइन और सिक्स होते हैं कितने, फिफ्टीन। फिफ्टीन में हमने ये वाला वन भी ऐड कर दिया तो बन गए मेरे कितने, सिक्सटीन। और जैसे कि हमने सबके साथ किया, ये अपने पास कितना रखेगा, सिर्फ़ सिक्स रखेगा, और जो वन बचा ये अपने साथ वाले को दे देगा, ठीक है। अब फोर, टू और फोर कितने होते हैं, टू और फोर होते हैं सिक्स, और सिक्स के साथ हमने इस वाले वन को भी ऐड कर दिया तो ये बन गया सेवन, ठीक है। तो इस तरह से हम ऐड विथ carry क्वेश्चंस जो होते हैं हमारे ऐड विथ carry वाले करते हैं। बस आपको ये ध्यान में रखना है कि जब भी आप ऐड विथ carry कर रहे हैं तो ये करते वक्त आप हमेशा इस बात को ध्यान रखें कि जब भी ऐड करने पे आपके दो नंबर एक साथ आ जाते हैं तो हमेशा जो ये इस साइड वाला नंबर होता है वो साथ वाले के ऊपर चला जाता है, वो साथ वाले को दे देता है, ठीक है। और अगर अगर कोई भी ऐड करने के बाद कोई भी नंबर सिर्फ अकेला बचता है, कोई भी डिजिट अगर अकेली बचती है, उसके साथ कुछ भी नहीं है, तो वो वहीं पे आ जाएगा, वो अपने साथ वाले को कुछ भी carry नहीं दे पाएगा क्योंकि उसके पास तो है ही थोड़ा सा, है ना। तो इस तरह से हम ऐड विथ carry वाले क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं, ओके। तो I hope कि आप लोगों को ये वीडियो देखने के बाद ये समझ में आ गया हो कि ऐड विथ carry को हम किस तरह से इजीली कर सकते हैं। एक बहुत ही आसान टॉपिक होता है ये, ठीक है। तो अभी आपको कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं, आप ऐड विथ carry वाले ये वीडियो देखने के बाद उन क्वेश्चंस को बिल्कुल नीट एंड क्लीन सॉल्व करेंगे, okay. So good bye kids and take care.